पिछले क्लास में हम क्लासिफिकेशन की बात कर रहे थे क्लासिफिकेशन के अन्दी बेसिस आप कंस्ट्रक्शन देखे थे सेकेंड टाइप का है आपका सेल टाइप ट्रांसफार्मर सेकेंड है आपका सेल टाइप ट्रांसफार्मर सेकंड टाइप है आपका construction के basis पे cell type transformer सेल टाइप टाइप हम देख चीके थे core type cell type transformer में क्या होता है यह basically यह जो classification है वो on the basis of structure of core है चीक है core का मतलब क्या होता है जिस particular physical structure में wire को wound किया जाता है उस physical structure को क्या बोलते हैं, core बोलते हैं तो cell type transformer, cell type transformer है, वो कैसे बनता है cell type transformer है, उसको design करने के basically E type and A type, आपका soft iron steel strip का हम use करते हैं ठीक है, मैंने क्या बताया था, core के design करने के लिए basically soft iron laminated silicon steel है, उसका use किया जाता है laminated silicon steel की strips को क्या किया जाता है, staking किया जाता है एक के उपर एक को staking कर दिया जाता है, ताकि core है उसकी hardness है, वो कम हो सके, solidness कम हो सके, जब उसकी solid solid ना हो ताकि उसमें hysteresis और eddy current की losses हो क्या हो सके reduce हो सके ठीक है तो अगर आपका core का designing हम किसी solid material से करते हैं तो solid material के case में उसमें hysteresis और eddy current की losses से क्या होती है ज्यादा होते है ठीक है तो hysteresis और eddy करें कि losses को ही reduce करने के लिए क्या करते हैं core है उसको solid ना करके हम silicon laminated steel strips को क्या किया जाता है staking किया जाता है और staking करके हम क्या बना देते हैं core design करते हैं ठीक है तो basically cell type transformer है उसको design करने के लिए हम e and i save कि हम क्या करते हैं steel strips का use करते हैं steel seeds बोच सकते हैं या भी steel strips steel की seeds का use करते हैं तो e type और i type steel strips को इस type से arrange करते हैं कि वो क्या हो सके double rectangular shaped core है वो बन सके इस type का आपका यह e save है मैं design करके बता बना रहा हूं यह आपका e save यह आपका e save steel strips है steel का seat hai thin steel strips है इस thin steel strips e save और इसके उपर में हम क्या कर देते हैं आपका तो ईश vec और लाज सिर्डक को इस टाइबल रेक्टेंगुलर सेब क्या हो सके को the design कि या जाजा ह। तो देखो डबल रेक्टेंगुलर होगा यह डबल रेक्टेंगुलर होगा यह डबल तो इस टाइप से इस डबल रेक्टेंगुलर स्टील सीट्स को क्या किया जाता है इस टेकिंग किया जाता है जिसमें से हर एक जो सीट्स जो रहता है सिलिकान लेमनेटेड रहता है एक बन सके कोर बन सके देखो यह डबल रेक्टेंगुलर सेफड़ कोर है यह एक रेक्टेंगुलर सेफड़ कोर है और यह भी आपका रेक्टेंगुलर सेफड़ कोर बनने से क्या होता है यहाँ पर पैरलल रेक्टेंगुलर एक पैरलल मेगनेटिक पाथ क्रेट हो जाता है ठीक ह उसके बाद क्या करते हैं यह आपका central limb है middle वाला आम है central आम हो गया left आम हो गया right आम हो गया तो central आपका जो limb है बीच वाला जो limb है इस limb पर हम क्या करते है high conductivity वाले material से wire wire को क्या किया जाता है तो इस central limb में middle जो आपका inner जो लेयर जो रहता है inner जो winding होता है inner जो winding है यह inner winding है वो क्या होता है primary winding होता है और इस winding के upper layer पे cloth, paper या भी माइका जैसे एक layer से हम insulate करते हैं insulate करने के बाद इसी आपका inner layer के उपर में हम क्या करते है अगेन wire को wound करके second layer यह आपका क्या करता है secondary winding होता है यह आपका winding क्या होता है secondary secondary winding एक है आपका primary winding है उसका design है वो कैसे करते हैं high conductivity वाले copper wire को inner inner क्या किया जाता है wound किया जाता है central limb है middle arm है तो central या फिर middle arm पे हम क्या करेंगे copper wire को wound करके primary winding तयार करते हैं फिर उस primary winding के अपर हम उपर में हम क्या करेंगे cloth, mica या फिर paper जैसे material की एक layer चलाते हैं अगें हम उस paper या माईका या फिर cloth जैसे layer के ऊपर हम क्या करते हैं अगें wire को wound करके क्या किया जाता है secondary winding है वो तयार करते हैं हमेशा यह याद रखना कि क्या होता है जब भी transformer है उसको design करते हैं तो always transformer है उसकी हर एक winding core से electrically insulated रहता है और core से secondary winding भी electrically insulated रहता है और दोनो primary and secondary दोनो जो winding है वो भी एक दूसरे से क्या रहता है electrically insulated रहता है माल लिया जाए हम यहाँ पर हम यह क्या है आपका double rectangular shaped आपका magnetic core बन गया है इस double shaped magnetic core के middle वाला आम यह middle वाला हिस्सा है तो इस middle वाले आम पे हमने क्या किया copper wire को wound करके primary winding तैयार किया inner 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 में हमने primary winding को तैयार किया फिर अगेन उस primary winding है उसके उपर cloth माइका या पर जैसे material का एक layer क्या किया चड़ा है उसी layer के उपर में हमने क्या किया अगेन copper जैसे material से बने हुए high conductivity वाले wire को अगेन उसी के उपर क्या कर दिया wound कर दिया wound करने से जो winding तैयार होता है वो क्या है आपका secondary है तो यह आपका primary winding और यह क्या हुआ अपर जो लेयर जो winding जो रहता है हुआ क्या रहता है secondary primary and secondary जो winding है उसको एक ही limb पर इसको क्या बोलते है यह limb है left limb है यह left limb है यह left limb है यह left limb है यह वाला limb को हम क्या बोलेंगे middle वाला limb या central limb बोलेंगे यह वाला limb है उसको क्या बोलेंगे right वाला limb बोलेंगे ठीक लिंब बोल सकते या फिर आम बोल सकते बूजा बोल सकते तो ये डबल रेक्टेंगुलर सेप्ट आपका कोर है उस डबल रेक्टेंगुलर सेप्ट कोर के आपका इनर मीडिल वाले लिंब पे हम क्या करते हैं कॉपर वायर को यह copper wire को again क्या कर देते हैं हम wound कर दे तो याद रखना एक ही limb पर primary winding और secondary winding दोनों exist करता है but primary and secondary winding both are electrically insulated and isolated from each other but magnetically क्या होता है coupled रहता है तो क्या रहता है किसी transformer का primary and secondary winding electrically insulated रहता है but magnetically क्या रहता है वो coupled रहता है और अगर देखा जाए तो winding जब करते हैं वाउपर wire को जब wound करते हैं तो core में wound करने के दारा core है वो winding से भी insulated रहता है और दोनों winding भी एक दूसरे से insulated तो electrically isolated रहता है electrically insulated रहता है but magnetically दोनों क्या रहता है दोनों winding है वो coupled रहता है तो जंदली हम cell type transformer है उसका use step up या फिर step down दोनों transformer की तरह हम करते हैं इसका हम किस की तरह करते है step up and step down this type of transformer is formed by combining the e-shape and i-shape steel seeds in double rectangular order इसको double rectangular shape ने हम इसको क्या कर दिये है इसको arrange कर दिये फिर इस double rectangular shaped जो steel जो seeds है उसको stacking करते हैं same इस structure का दूसरा layer इसके उपर रखेंगे फिर उसको laminate करेंगे फिर इस double layer के उपर में silicon laminated use करके हम क्या करेंगे तीसरे आपका steel seeds है उसको stacking करेंगे तो क्या होता है still seeds का करते है humus staking करने से जो physical structure तैinaire होता है वो physical structure क्या कहलाता है core तो यह complete structure है हो क्या कहलाएंगे आपका core कहलाता है जो यह core जो है हो कैसा है double rectangular core है double rectangular core डबल रेक्टेंगुलर कोर और यह डबल रेक्टेंगुलर कोर होने के कारेनहा पर क्या होता है यह पारलल मेगनेटिक सर्कीट मेगनेटिक पाथ क्रियेट होता है जैसे यहाँ पर एक्स्टर्नल सप्लाई करोगे एक्स्टर्नल सप्लाई के कारेनहा कर क्या होगा एक फ्लक्स तो basically आपका ये center आपका cell type का transformer है उसका core basically क्या होता है एक parallel magnetic core होता है जिसमे जेनरेटेड़ जो flux है उस particular दोनों आपका magnetic path पर क्या हो जाता है ये divide होता है आइसा divide हो जाता है took clear हुआ तो और एक ही लिंप पर primary और secondary winding को bound किया जाता है primary and secondary जो windings रहता है. दोनों जो winding रहता है. दोनो elektrically isolated रहता है but magnetically क्या रहता है? Clear हुआ याद यह रखे कि हर एक winding magnetic core से isolated रहता है और हर एक winding एक दूसरे से भी आपका क्या रहता है? electrically isolated magnetically coupled but электrically physically दोनो directly connected नहीं रहता है. याद रखना है. ना ही core और winding connected रहता है ना ही दोनों winding एक दूसरे से electrically couple रहता है दोनों directly connected नहीं होता है तो generally ये cell type transformer का use हम step up and step down step up and step down दोनों transformer की तरह हम use करते हैं step down transformer दोनों transformer की तरह हम use करते हैं तो cell type transformer core type transformer and the basis of structure of core of transformer ठीक there are two types of transformer first is core type second is cell type तो हमने क्या किया core type है उसको दो एल सेप्ट सिलीकान लेमिनेटेड इस्टेश सेट्स को इस टाइप से order में connect करके बनते हैं कि वह एक single rectangular core है वह हो सके clear हुआ तो ये cell type transformer हो गया अंदर बेस ये core core है devil याद रखना कि इसमें आपका winding है उसको wound हम central limb पर ही करते हैं middle limb पर ही किया जाता है अब on the basis of operated AC signal बोल सकते हैं applied AC signal अगर on the basis of on the basis of applied AC signal या फिर operated AC signal या फिर operated AC signal अपरेटेट अप्लाइट AC signal AC signal की basis पर अमनला operated AC signal की basis पर है operated AC signal की basis पर transformer है वो क्या होता एक है single face transformer एक अपका क्या होता है single face transformer ठीक है single face transformer और दूसरा जो होता है वो क्या होता है three face transformer ठीक है single face transformer and three face transformer on the basis of operated AC signal तो जिस particular AC signal पर वो operate होता है उस operated AC signal की basis पर आपका transformer दो टाइप एक single face transformer और दूसरा क्या होता है three face transformer तो on the basis of operated AC signal there are two types of transformer first is single face transformer second is three face transformer अब चलो हम देखते हैं three single face transformer के बारे में देखते हैं single face transformer ठीक है तब single face transformer किसको बलेंगे ऐसा transformer जो single face AC supply पर operate करता है ठीक है और transformer which operates on single face AC signal is called single face transformer transformer which operates on single face AC signal ठीक है तो ऐसा transformer जो single face AC signal पर operate करते हैं ऐसे transformer को हम क्या बोलते हैं सिंगल फेस ट्रांसफार्मर बोलते हैं बेसिकली सिंगल फेस ट्रांसफार्मर का यूज हम क्या करते हैं हमारे domestic home appliance जो है जैसे कि आपका stabilizer हो गया voltage stabilizer बोलते हैं इसको voltage fix करने का काम करता है constant maintain का काम करता है ठीक है TV receiver हो गया आपका TV radio receiver हो गया radio receiver हो गया TV receiver radio receiver stabilizer TV receiver radio receiver और various type के आपका जितना भी home appliance है हमारे domestic जो home appliance है वो सारे home appliance में generally क्या होता है single face transformer का use करते हैं clear हुआ तो single face transformer जो use होता है वो step up step down दोनों हो सकता है बट on the basis of construction अगर बोले जाए it may be core type यह आपका core type का transformer हो सकता है core type transformer ठीक है और आपका क्या होता है cell type transformer core type transformer and क्या होता है cell type transformer ठीक है core type transformer हो सकता है cell type transformer clear हुआ तो कहने का मतलब आपका single face transformer किसको बोलेंगे a transformer which operates on single face AC supply is called single face transformer ठीक है basically single face transformer है वो core type single face transformer हो सकता है या फिर cell type single face transformer हो सकता है बलब single face transformer है वो core type से भी designated हो सकता है या फिर क्या हो सकता है आपका cell type का भी transformer हो सकता है basically is single face transformer का यूज हम हमारे जो domestic आपका equipment है या फिर बोल सकते हो हमारा home appliance है जितना भी home appliance है वो सारे home appliance में सारे जगह पे single face transformer का यूज किया जाता है जैसे कि voltage stabilizer हो गया voltage stabilizer TV receiver हो गया radio receiver और बहुत सारे जो भी जानते हैं washing machine जो भी हो लिख सकते हो clear हुआ तो यह है आपका single face transfer अगला है आपका अंधी basis आप operated AC signal there are two types of transformer single face and अगला है आपका three face three face three face transformer ठीक है three face transformer ठीक है three face transformer अब इसको three face transformer कैसे बोलेंगे तो जितना हम जो cell type और core type transformer हम construction में देखे थे वह basically आपका क्या है जो मैं बताया है वह single face transformer है clear हुआ अब three face transformer किसको बोलेंगे ऐसा transformer जो three face AC supply पे क्या करता है operate करता है which operates which operates which operates on three face AC supply on three face three face AC supply ठीक है on three face AC सब्लाइ ऐसा transformer जो three face AC supply पे operate करते हैं ऐसे transformer को क्या बोलते हैं three face transformer बोलते हैं ठीक है अब basically यह three face transformer है वह आपका क्या हो सकता है यह भी आपका cell type या आपकी core type का transformer हो सकता है मनला आंदी basis अगर देखा जाए ही तो three face transformer का design हूम core type में भी कर सकते हैं और किस में कर सकते हैं cell type दुनों form में हम उसको three face transformer क millennials को design कर सकते हैं basically three face transformer का use क्या होता है इलेक्ट्रिक पावर जो जेनरेटर जो रहता है जेनरेशन जो सेंटर होता है उस पावर जेनरेशन सेंटर में जेनरेटर जो इलेक्ट्रिक पावर है उस जेनरेटर इलेक्ट्रिक पावर को स्टेप अप करके इस 11 किलो वोल्ट के जनरेटेड औलर्टेड येप नहीं नहीं अगर आपको ये पता नहीं है अगर voltage range पता नहीं तो कोई दिख कर नहीं अब बस इतना ही लिख सकते हो basically three-phase transformer का use electric power generation जो center जो रहता है उस electric power generation जो center में generated जो electric power होता है generated जो AC power जो होता है generated AC power है उस generated AC power को step up करने के लिए use होता है it is used to step up generated AC power it is used to boost or to step up the generated AC power at electric power generation center clear हुए तो three-phase transformer का use electric power generation जो center है उस generation center में generated AC power की value को इतनी voltage level तक boost करने के लिए use होता है ताकि वो generated signal power को हम क्या कर सके suitably transmitted कर सके ठीक है तो generated signal है उसको suitable transmitted power लेवल तक increase करने के लिए voltage लेवल तक increase करने के लिए generally हम इस three-phase transformer का हम योज करते है similarly आपका power है वो transmitted हो गया अब उस transmitted जो पावर है उस transmitted power है उसको distribution center पर हम हमें lower voltage में अगर convert करना है ठीक है तो lower voltage आपको मैंने बताया कि 11 किलो वोल्ट का power generate होता है इलेक्रिक power generation center इस generated जो electric power है उसको step up करके higher voltage level में convert करने के लिए इसको हम three-phase power three-phase transformer को हम किसके लिए use करते हैं transmitter, transmission, transformer के लिए की तरह भी हम उसको use करते हैं एक बार फिर से बता देना चाहता हूं मैं फिर से ऐसा transformer जो three-phase AC supply पे operate करता है ऐसे transformer को हम क्या बोलते हैं three-phase transformer कहते हैं clear हुआ अब दूसरी बात यह हैं कि generally three-phase transformer का use हम electric power generation जो center होता है उसमें जो generated AC जो supply है उस generated AC signal की voltage level को higher voltage level में convert करने के लिए हम एक step of transformer की तरह यूज करते हैं उसकी voltage level को इतना voltage level तक increase करने के लिए यूज होता है ताकि हम उसको हम properly क्या कर सके transmit कर सके तो transmission voltage level में उसको increase करने के लिए step of transformer या फिर बोल सकते हैं transmission transformer की तरह हम इसका यूज करते हैं तो three-phase transformer का यूज transmission transformer की तरह यूज होता है ठीक है इस 11 की लिए voltage generated जो signal है उसको higher voltage level higher voltage level में convert करने के लिए हाइर voltage level में higher voltage level में convert करने के लिए उसकी voltage level को इतना higher boost किया जाता है इतना higher increase किया जाता है ताकि उसको properly क्या किया जा सके transmit कर सके किया जा सके दूसरा इसका यूज three-phase transformer का use अब transmitted जो power है वो kilowatt के रेंज में होता है तो higher that means kilowatt के rating में transmitted ऐसी signal को distribution center पे distribute करने के लिए हम इसको step down transformer की तरह भी यूज करते हैं किस की तरह it is also used as step down transformer step down transformer at distribution center distribution center, distribution center distribution center यह एैसि तो लोड़ अ तु लोगर्दी हायर वोल्टेज टु ई को वोल्टेज टू 4 होग मेंस्लोव कि होला था कि थृफेज़ टांस्फार्मर का यह ज्ञेनरेशन सेंटर पे जनरेट यह सीगνοल की वोल्टेज लेवल्यू को higher voltage लेवल तक बुस्ट करने के लिए यूज होता है उसकी voltage लेवल को इतना increase किया जाता है ताकि उस higher voltage की AC signal को properly क्या किया जा सके transmit किया जा सके अब transmitter जो AC signal है उसको distribute करना है तो distribution center पे उस high volt that means किलो वल्ट की rating के जो आपका AC signal है उस किलो वल्ट rating के AC signal को 400 volt के AC में convert करने के लिए इस three phase transformer को हम किसकी तरह यूज करते है डिस्टिबूशन तो distribution center पे three phase transformer का यूज होता है वो आपका क्या कहलता है distribution transformer आपका distribution transformer तो distribution center पे distribution transformer की तरह यूज होता है तो distribution transformer क्या करता है जो किलो वल्ट rating के जो आपका AC signal है उसको 400 volt के AC में step down करके वो convert करके देता है ताकि उसको suitably आपका क्या कर सके डिस्टिबूट किया जा सके और उसको domestic as well as commercial हम उसको यूज कर सके अगर आपको step down की तरह अगर यूज करना है तो distribution transformer की तरह आप उसको यूज करें तो ये था unGebecis यह याद रखेंगे 3 phase transformer में क्या होता है 3 आपका 3 winding रहेंगे जिसमें 3 आपका primary winding रहेगे और 3 क्या رहेंगे तो आपका three single और pre primary winding रहेंगे और उसकें primary winding क्लियर हुआ तो ये है always आप याद रहेंगे और आपका 3 phase transformer का generally आपका construction अगर देखोगे तो यह आपका cell type का ही transformer जरहेंगे इसमें ऐसा cell type के transformer में क्या आप देखेंगे आप इस type का core देखें है rectangular, double rectangular type का आप core देखें है इस type का double rectangular core यह double rectangular core है जिसमें एक winding यहाँ पर primary और secondary इसमें रहेगा एक primary और secondary यहाँ पर रहेंगे इस लेम में भी आपका प्राइमरी और सेकेंडरी घ्णि तो तीनों में मैं आपका प्रामरी और सेकेंडरी हो क्या रहता है तो थी कर सब्सक्राइब है ती ता निगम में थी प्राइमरी वैंडaldr तो इस टाइप से आपका अंदे बेसिस आप आपका कंस्ट्रक्शन एमरलफ आपरेटेग फेस है ठीक है अब अगर हम कूलिंग सिस्टम की अगर बात करेंगे कूलिंग सिस्टम की अगर बात करेंगे ठीक है तो अगर अंदी बेसिस आप अगर कूलिंग बुले तो नेचुरली कूल्ड ट्रांसफार्मर देखो मैं बता देना चाहता हूँ आपके सिलेबस में इतना डिटेल नहीं है बट बता देता हूँ थोड़ा सा यह अन्दा बैसिस आफ अ कूलिंग सिस्टम आफ तो देखो कूलिंग सिस्टम होता क्या है जैसे हम उसमें external AC supply देते हैं external AC supply के कारण क्या होता है उसके winding में electrical current का flow होने लगता है अब electrical के flow होने के कारण transformer का winding है कुछ amount में आपका current है उसको absorb करता है मलब उसके अंदर large amount में current का flow होने कारण उसके winding हो क्या होने लगता है heat होने लगता है ठीक है अगर हम उसकी winding के heat को अगर हम absorb ना करें उसकी heat की value को अगर down ना करें तो क्या होगा windings पे जो insulation जो रहता है वो उस heat के कारण क्या हो जाएगा destroy हो जाएगा insulation destroy होने से क्या हो जाएगे transformer के winding है वो sorted हो जाएगे और short circuit होने के वज़े से क्या हो जाएगा transformer है वो डेमेज हो जाएगा winding damage मतलब completely आपका transformer भी क्या हो जाएगा तो current flow होने के करण लगातार current का flow होने के करण transformer के winding पे wire windings की मतलब winding मतलब coil किस से बना आपके बहुत सारे number of turns है मतलब simply high conductivity वाले किसी material से बने हुए wire को आप wind करके क्वाइल ते यार के उसी क्वाइल को winding बोलते है winding की संख्या कोई भी transformer में दो होती एक को हम primary बोलते हैं दूसरे को क्या बोलते हैं secondary बोलते हैं clear हुआ तो क्या होता है उसके winding में electricity के flow होने के करण electrical current का flow होने करण उसके winding का जो heat है वो बढ़ते जाता है ठीक है उसके अंदर की heat current है वो temperature ने जीम करण होता है मतलब जो losses जो होता है वो heat के form में होता है losses जो heat के form में होता है उसके करण transformer के winding के अंदर को जो heat है वो क्या होने लगता है करना पड़ेगा, और तो आगर आपको डेमेज होने से बचाना है तो सबसे पहले तो उसके ट्रांसफार्मर के वाइंडिंग की जो हीट है उसको लोवर करना पड़ेगा कम करना पड़ेगा और ट्रांसफार्मर के वाइंडिंग की अगर हीट को कम करना है तो उस पर्टिकुलर केस में क्या करना पड़ेगा transformer की winding की heat है उसको कम करना है तो उस particular case में क्या करना पड़ेगा आपको कैसे भी कहते उस transformer के winding पर generated जो heat है उसको क्या है transfer करना तो transfer उसकी heat को down करने के लिए जिस external mechanism का use करते हैं वही क्या है आपका cooling system ताकि उसकी transformer का winding का temperature है वो कम हो temperature कम होने से उसकी insulation damage नहों और जब insulation damage नहों तो transformer है वो protect हो जाएगा बच जाएगा डेमेज होने से बच जाएगे तो cool मिला अगर transformer को damage होने से बचाने के लिए उसके winding पर generated heat को lower करने के लिए जिस external mechanism का use करते हैं वही external mechanism क्या होता है कुलिंग सिस्टम का लाता है ठीक है तो cooling system के basis पर आपका क्या है cooling system के basis पर transformer है वो दो टाइब एक naturally cooled transformer एक आपका naturally cooled naturally cooled transformer तो naturally cooled transformer में क्या होता है कोई external mechanism का use न करके क्या करते है air के थो उस transformer में various आपका air ducts होता है उस air ducts क्या होता है air है वो passes होता है मतलब आपका प्रकृति में nature में जो हवा का प्रूब बहर है वो बहर ही जो हवा है उस air duct से होकर passes होता है और उस air duct से आपका cold जो air है passes होता है वो winding के थूपास हो जाता है winding के थूपास होता है winding के heat को एक cold air है वो absorb कर लेता है जिससे उसकी winding का आपका temperature है, वो क्या हो जाता है, डाउन हो जाता है, कम हो जाता है, तो naturally cooled transformer में कोई external mechanism नहीं होता है, उसमें transformer की जो cold जो रहते हैं, उसकी area जो होती है, वो ज्यादा होती है, ज्यादा होती है, तो क्या होता है, उसकी core के अंदर है, वो heat dissipation जाता होगा, अधि जाय से आपका transformer है, suppose, यह आपका transformer का core हो गया, simple आपका core type, यहाँ पर आपका windings हो गया, आपका secondary winding, यह दो winding, इस complete आपका core और winding है, उसको एक tank के अंदर डुबा देते हैं, टेंक के उपर रख देते हैं, ताकि इसके winding और core है, उसको external moisture आपका, और external आपका force है, उससे damage होने से इसको protect करने के लिए हम इसको एक आपका tank, solid tank के अंदर इसको क्या कर देते हैं, रख देते हैं, clear हुआ, अब क्या होता है, उस आपका जो generally, naturally cooled transformer जब design करते हैं, तो उस transformer की core है, उसकी size है, उसकी area बढ़ा देते हैं, क्योंकि अगर core की size जादा रहेगा, तो जादा amount में heat क absorb करेगा, तो उस particular case में क्या होता है, naturally cooled transformer है, उसकी core की area अधिक होती है, normal transformer के respect में, ताकि वो अधिक मात्रा में क्या कर सके, heat को absorb कर सके, फिर उसके बाद क्या करते हैं, इस particular आपका transformer है, उससे होकर हम air को क्या करते हैं, पासेस करते हैं, तो natural जो air, जो प्रकृती में जो हवा बहर ही होती है, वही हवा इस transformer से होकर, इसके winding से, इसके core से होकर, पासेस होता है, जिससे इसके core के heat को air है, वो क्या करता है, absorb हो जाता है, absorb कर लेता है, finally इसकी core की, इसकी winding की temperature हो, क्या हो जाती है, कम हो जाती है, तो यह है आपका naturally cooled transformer, दूसरा है, IEL cooled transformer, ठीक है, तो IEL cooled transformer मे केस में क्या करते हैं हम आयल का यूज करते हैं मोबाइल आयल या मिनराल आयल का यूज किया जाता है वो जो आयल है वो क्या करते जाता है लगातार उसके वाइंडिंग पे जेनरेटर जो हीट है उसको क्या करते जाता है एब्सार्व करते जाता है ठीक है तो आपका आयल कूल कूछ नहीं करते, उस transformer के जो आपका डूब आकर रखा जाता है ठीक है तो मिन्राल आयल जो है वो क्या होना चाहिए ट्रांसफार्मर की जो आयल है उसको क्या होना चाहिए बेट कंड़क्टर होना चाहिए ठीक है मतलब बेट कंड़क्टर होना चाहिए वो आपका फ्लेमेबल नहीं होना चाहिए जो अलं है वो जड़ सकता है flammable होता है क्योंकि temperature बढ़ा मतलबchedwoman दूसरे oil हो जलना शुरूहरा कर देगा तो इसमें जो oil यूज करते हो तो क्या है mineral oil जोकि mobile oil को use करते हैं और यह जो mineral oil ओर और mobile oil जो oil है उसकी आपका quality क्या होती है कि वह inflammable होता है वेट कंड़क्टर होता है वह आपका उसकी अंदर का टेंपरेचर कितना भी बड़े वह फ्लीमेबल नहीं रहेगा जेलेगा नहीं बेंट नहीं होग सबसकार. घाल बारन सब्सक्रांद दोसरा है आपका Alcohol कुल्ड ट्रांसफार्मर ओयल कुल्ड ट्रांसफार्मर कुलिंग सिस्टम के बेसिस पर ट्रांसफार्मर का टाइप है एक आपका आयल कुल्ड ट्रांसफार्मर इस ओयल कुल्ड ट्रांसफार्मर में क्या होता है बेसिकली मिनरल या फिर मुबाइल आयल मिनरल आयल mineral oil खनी तेल बोलते है या फिर आपका mobile oil ठीक है mobile oil ठीक है तो mineral oil या फिर mobile oil है उसका use transformer की को या फिर winding की temperature को उसकी heat को absorb कराने के लिए हम use करते है generally ये जो आपका जो भी oil cooling के लिए use होता है वो आपका क्या होना चाहिए inflameable होना चाहिए मतलब अजोलंसी इन फ्लेमेबल मतलब उसकी टेंपरेचर कितना क्योंकि ये जो आयल है उसकी वाइंडिंग ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग या फिर ट्रांसफार्मर के कोर के हीट को एबसार्ब करेगा तो heat absorber करेगा तो mineral oil के अंदर का temperature है वो बढ़ेगा तो जब ये inflammable burn nature का inflammable characteristics करेगा तो mineral oil है वो burn नहीं होगा तो mineral oil जो use कर रहे हो वो inflammable characteristics का होना चाहिए या फिर कुछ आलक होना चाहिए एक insulator की तरह होना चाहिए bed conductor मतलब कि इसके अंदर की temperature वगर को conduction करने की quality नहीं होना चाहिए ठीक है तो ये inflammable होना चाहिए and bed conductor होना चाहिए ठीक है तो simply oil cooled transformer में क्या होता है उस transformer के जो binding है उसको एक transformer है मैंने एक बताया कि एक टेंक होता है उसी टेंक के अंदर हम किसको रखते हैं transformer है उसकी complete physical उसकी core और winding है उसको रख देते हैं वो जो external environment as well as क्या है आपका moisture हो गया moisture external force वगरसे support करने के लिए उस transformer को आप देखे भी होंगे transformer एक टेंक के अंदर fix रहता है उसके अंदर winding और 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 core है उसको रख दिया जाता है ठीक है तो बिसिकली उस टेंक में क्या होता है winding के temperature को lower करके रखने के लिए यूस होता है clear हुआ तो transformer oil है transformer oil के अंदर टेंक के अंदर transformer oil भरा होता है और उसी transformer oil में किसको रख देते हैं core and winding को उस complete structure को डुबा कर रखते हैं उस टेंपरेचर उसके अंदर डुबा कर रखने से क्या होता है winding और core पे जो generated जो heat है वो उसको कौन absorb कर लेता है mineral oil या फिर mobile oil या फिर इसी को हम किसकी तरह यूश करते है transformer oil किता है तो transformer oil ये transformer oil क्या करता है generated जो heat है generated heat generated heat को क्या करता है absorbed कर लेता है generated heat को absorbed करता है generated heat को absorbed कर कर के winding and temperature की winding and core winding and core की winding and core की temperature को क्या करता है lower रखता है temperature को क्या करता है lower करता है lower रखता है या फिर उसको क्या करता है winding को cooling करके रखता है cooling provide करता है उसकी temperature को कम रखता है ताकि उस transformer की winding का insulation damage ना हो और transformer हो short circuit होने से बच जाए तो cool मिलाकर उसके winding और transformer को damage होने से अगर बचाना है तो transformer की core और winding की temperature है वो क्या होना चाहिए कम होना चाहिए temperature कम तभी होगा जब उससे generated temperature heat है वो क्या होंगे absorb हो जाएंगे heat की value है वो क्या रहेगा कम रहे अगर heat को absorb करना है नेचरली कुल्ड है नेचर में जो हवा flow हो रहा है हवा जो बाहर है वो फ्लो होने वाली जो हवा है वो transformer के core और winding से passes होता है transformer के core और winding से passes जो natural जो air होए वो इस transformer के core और winding पे generated heat को क्या कर देता है absorb कर करके pass निकल जाता है जिससे उसके winding और core की temperature है वो कम हो जाती है temperature कम होने के color और उसकी winding है वो damage होने से बच जाता है clear हुआ तो वही है एक naturally cold है ठीक है दूसरा आपका oil cold है तो oil cold के case में आपका transformer है उसकी core है winding है उसको पूरा oil tank के अंदर डूबा देते हैं ठीक है mobile oil का यूज़ करते हैं यह mineral oil है उसकी nature क्या होना चाहिए inflammable होना चाहिए agile unsealed होना चाहिए और bed conductor होना चाहिए ताकि वो mineral oil है burn नब अगर mineral oil burn होना लग गया तो अब जलेगा और आपने साथ पूरे winding और core को भी जलातेगा damage कर ले तो inflammable nature का होना चाहिए और bed conductor का होना चाहिए ठीक है और इसकी specific heat अगर बोला जाए specific जो heat है specific heat हो क्या होना चाहिए high specific heat और note कर लो high visist house मा बोलते है high specific heat इसकी specific जो heat हो क्या होना चाहिए क्या होना चाहिए high specific heat होना चाहिए इसकी firing जो point है फाइरिंग मनलब जलने वाला जिस बिंदू पर जलता है वह फाइरिंग पॉइंट इसकी हाई फाइरिंग पॉइंट होना चाहिए हाई फाइरिंग पॉइंट हाई फाइरिंग पॉइंट मनलब हाई टेंप्रेचर पर ही यह जले आसानी से जलना सके मनलब उसके जलने के लि ठीक है मॉइस्चर वगर को एब्सार्ब करने की क्वालेटी कम होना चाहिए ठीक है अब यह हो गया आपका ऐल कुल्ट ट्रांसफार्मर सीधा आयल के टंकी के अंदर उसको डुबा के रख देते हैं अगला है आपका वाटर कुल्ड ट्रांसफार्मर ठीक है वाटर कुल्ड अब आप लोग सोच रहे होंगे पानी के अंदर इसको डुबा के रखते हैं क्या ऐसा करके बेसिकली इसमें पानी है उसको यूज करते हैं आपका टेंक है आप सबको पता है कि बेसिक फिजिकल जो बड़ा सा इस्ट्रक्चर दिखता है ट्रांस्फार्मर का वो टेंक है उस के अंदर कोर और वाइंडिंग है उसको प्लेश्ड कर देते हैं रख जते हैं उसके वो आपका टंकीक टेंक का क्या काम है कि वह एक्स्टर्नल फोर्स से मॉइस्चर से ट्रांसफार्मर है उसको क्या करता है डेमेज करने से रेन बारिस वगरा हो गया यह अदर उसको रख दिया जाता है तो इस में water-cooled transformer है आपका oil-cooled transformer से ही बनाया है बहुत सकते हैं तो इस framework होता है takiej और उस भरे हुए आयल में हम किसको रख देते हैं किसको टांसफार्मर के कोर और वाइंडिंग है उसको प्लेजड़ कर देते हैं तो क्या होता है वो जो मिनरल जो टांसफार्मर जो आयल है वो कोर या फिर वाइंडिंग में जेनरेटेड जो हीट है उसको कौन टांसफार्मर आयाल है वो एबशॉर्ब मंट तो क्या किया जाता है उस टांसफार्मर आयाल से पाइप थुरू आपका पास्भान कर सकते हैं यह को आप North um सब्सक्राइब को यह मैं यह आपका ट्रहकर आइल यह इसमें वाइंडिंग और होता है इसमें वाइंडिंग और को यह वाला और एब्सारब करेंगा यह अब ट्रह दाइटान का बर ना हो जाए तो क्या करते हैं हम इस इस ट्रांसफार्मार ओयर या टंकी इस ट्रांसफार्मार टंकी से होकर हम किसको पास करते हैं एक कोल्ड वाटर है उसको पास किया जाता है ऐसे पाइप के थ्रू हम क्या करते हैं पासे करते हैं तो पासेश करने से ये कोल्ड जो वाट ही इसवे कटीन हैं कि और क्लिदो कर लेता और गी इसक कट रूह सबस्क्राइबक लीट हम क्या कर रहें कि इसको हीट इसको transfer हुआ और इसका heat इसको transfer तो यहां पर cold water के through transformer के generated heat है उसको absorbed किया जाता है इस mercury को क्या बोलते है water pulled transformer है उसको, भुनतल है ठीक है ,ब इसके बाद किया है ? है ,ποर्स ब्र लेक मैं इसको-Nत्व बशूली आपका cold air है उसको क्या करते हैं वाइंडिंग में generated जो आपका heat है ऊव कोल्ड वाइंडिंग के mehr Santa को डाउं कर लिए तो फोर्षड एयर कुल्ड ट्रांसफार्मर इसमें कोल्ड जो एयर है उसको फोर्षफुली ब्लोवर जैसे सिस्टम का यूज करके इसके वाइंडिंग और कोर से पासेस करते हैं जिसे वाइंडिंग और कोर की जेनरेटेड हीट को आपका कोल्ड एयर एब मेकैनिजम के बेसिस एक ट्रांसफार्मर की टाइप है घ्र एक खी फोर्षड प्ली क्या करते हैं इसमें कॉल्ड एयर को क्या किया जाता हाइं प्रेसर के साथ उसके वाइंडिंग से होगा पास करते हैं तो cold air है वो पास होता है winding से तो heat की नेचर है higher से lower मना winding की heat है वो air में चला जाता है जिससे winding की temperature क्या हो जाती है डाउन हो जाते है तो यह था transformer का classification वैसे आपके syllabus में सिर्फ construction था बट मैंने अपने तरब से एक बार पढ़ना है करके थोड़ा detail ले लिया classification आपको पढ़ना है कभी exam में आजाए तो एक काम आजाए ठैंक यू वीडियो अगर अच्छा लागे तो like करे, comment करे, share करे, thank you